दोस्तों जैसे जैसे उपचुनाओं का समय नजदी का रहा है राजनेति खेल भी सामने आ रहे हैं हर कोई अपनी अपनी तरह से सियासी गणित बठाने या बिगाड़न में लगा है सभी जानते हैं कि सलूंबर और 84 सीट दोनों ही इस बार की होट सीट बनी हुई है और सभी पार्टियां अपना पूरा दमखम इस पर लगा रही है हर हाल में बीएपी इस पर काबिज होना चाहती है तो भाजपा के लिए ये प्रतिस्ठा का सवाल है दूसरा अमरत मीना की मौत के बाद वहां सहनुबुती लहर का फाइदा भी भाजपा को मिल सकता है और कॉंग्रेस का तो परंपरागत वोट बैंक आदिवासी हमेशा से रहा ही है तो कुल मिलाकर मुकाबला तो त्रिकोनिय ही दिख रहा है और जबरदस्त दिख रहा है अब किसका किससे गडबंदन हो जाए यहां खेल कभी भी पलट सकता है आप जानते हैं कि पिछले दिनों बीएपी पार्टी के सांसद राजकुमार रोत को लेकर कई तरह की खबरे हवाओं में तेरती रही यहां तक कि एकनाच शिंदे के साथ जाने की खबरे भी वाइरल हुई हाला कि सांसद रोत ने इसका खंडन किया और कारवाही की बाद भी कही लेकिन अब दिखते आँखों आखिर मक्ही कैसे निगले जाए जब भाजपा प्रदेश प्रभारी राधा मुहंदास अगरवाल ने हाल ही में अपने दौरे के दौरान कहा कि मैं तो चाहता हूँ कि बासवड़ा सांसद राजकुमार रोत बड़े नेता बने अपने शेत्र के विकास के लिए भाजपा से मिलकर काम करें हमारी सरकार राजस्थान में हैं दिल्ली में हैं हम सब उस शेत्र के विकास के लिए काम करें अगरवाल के इस बयान के बाद भाजपा और बीएपी के बीच गटबंदन की अटकले तेज हो गई है हाला कि गटबंदन के सवाल पर खुद अगरवाल ने कहा कि मैंने ऐसी कोई चाहत व्यक्त नहीं की है राजकुमार रोध नौजवान है वो कोशिश कर रहे हैं कि भी समाज में जखरुकता पैदा करें उन्हें दीरे-दीरे समझ में आ जाएगा कि जो कुछ वो करना चाहते हैं वो कॉंग्रेस की गोद में बैटकर नहीं होने वाला है ये काम प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी ही कर सकते हैं सुनिए क्या कहा उन्होंने राजकुमार रहुजी ने पहले वो ट्राइबल पार्टी में थे फिर उन्होंने अलग होकर कि आदिवास्थी पार्टी बनाई है और एक नोजवान की तरह कोसिस कर रहे हैं कि वो भील समाज के बीच में कोई जागरुकता पैदा करें दिमे दिमे उनके समझ में आ जाएगा कि जो कुछ काम वो करना चाहते हैं कांगरेस की गुद में बैट करके नई होने वाला है यह काम तो मोदी जी ही करते हैं मैं तो चाहता हूँ कि वो बड़े नेता बने अपने छेतर के विकास के लिए हमारी सरकार राजस्थान में है हमारी सरकार दिल्ली में है मिल करके काम करें हम सब उस छेतर के विकास के लिए सुना आपने अब उनका इतना कहना था कि इधर सांसद राजकुमार रोत ने उनके इस बयान या तारीफ को अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर करते हुए लिखा कि आजादी के 75 वर्षों के बाद भी आदिवासी शेतर के सरवांगेन विकास एवम आदिवासियों के हक अ उदैपुर एवम बासवाडा संभाग के बीजेपी नेताओं को सत्थ बुद्धी देंगे अब दोस्तों यहां फिर से दो सवाल खड़े हो गए हैं कि सांसद राजकुमार रोत ने क्या ये कहकर भाजपा पर गहरा कटाक्ष किया है अगर कटाक्ष है तो बहुत गहरा है क अब तक किसी ने कोई काम नहीं किया फिर चाहे वो बीजेपी हो चाहे कॉंग्रस हो और ऐसे में दोनों दलों की फजीखत हुई है और अगर कहीं ये वाकई तारीप समझ कर धनिवाद है तो फिर जरा दाल में काला भी नज़राता है और गड़बंदन किस बुगाहट भी दिखाई देती है अब असल में क्या खिचडी पकती है या अंदर खाने पक रही है ये बहुत जल सामने आएगा वैसे आपको क्या लगता है बीएपी गड़बंदन करेगी और अगर किया तो किस से क्योंकि ये राजनीतिक आउंठ है किसी भी करबट बैठ सकता है